नमस्कार, welcome to Bihar civils. मैं हूं Alok Singh और आज के इस video में डिस्कस करेंगे 30 नवंबर 2021 के bihar current affairs, साथ में नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स भी डिस्कस करेंगे। और ये हमारा daily bihar current affairs ये जो सीरीज़ हमने शुरू किया है उसका दसवां video हो गया। तो आज के video का हमारा पहला सवाल, which railway station of East Central Railway zone topped in revenue collection? तो राजस्व संग्रह में पूर्व मध्य रेल रेलवे क्षेत्र के कौन सा रेलवे स्टेशन शीर्ष पर रहा है? तो सबसे ज़्यादा हर बार की तरह इस बार भी मतलब जो ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन है इसका जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्शन किया है जो रेलवे स्टेशन है वो है पटना जंक्शन। जी हाँ, option A is the correct answer. और आपको मालूम होना चाहिए पूरे देश भर में 18 रेलवे जोन हैं। कितने? 18 रेलवे जोन हैं, जिनमें से एक जोन है जिसका नाम है ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन, यानी कि पूर्व मध्य रेलवे जोन। ये जो रेलवे जोन है ना, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा बिहार में। कहाँ पे? हाजीपुर। जी हाँ, हाजीपुर है वैशाली डिस्ट्रिक्ट में, और इसी हाजीपुर में आपको मिलेगा ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन का हेडक्वार्टर। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और इसके साथ अगर मैं टॉप फाइव रेलवे स्टेशन की बात करें, इसमें रेवेन्यू कलेक्शन में इस ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन में जो जो रेलवे स्टेशन आते हैं उनमें, तो पहले नंबर पर तो हमने आपको बता दिया पटना पटना जंक्शन है, दूसरे पर दानापुर जंक्शन और तीसरे पर मुजफ्फरपुर जंक्शन, चौथे पर आपको मिलेगा डीडीयू जंक्शन और पांचवें पे जो है वो आपको मिल जाएगा दरभंगा जंक्शन। ठीक है, नेक्स्ट है इंडियाज फर्स्ट ज्योतिष चिकित्सा OPD has been opened in which state? तो भारत का पहला ज्योतिष चिकित्सा ओपीडी किस राज्य में खोला गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो बिहार। जी हाँ, बिहार में खुल रहा है ज्योतिष चिकित्सा, यानी ज्योतिष शास्त्र पे बेस्ड ट्रीटमेंट होगा। ये पहला ओपीडी खुल रहा है। ओपीडी क्या होता है? ये होता है out patient, out patient department. अब आप पूछोगे सर ठीक है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट आपने इस बता दिया इसका फुल फॉर्म, पर इसका होता क्या है, क्या मीनिंग क्या है, ये आपके मन में ज़रूर आ रहा होगा।
तो ये आउट पेशेंट जब भी आप किसी भी हॉस्पिटल को विज़िट करते हो तो सबसे पहले आप ना ओपीडी में ही जाते हो, ठीक है, आउट पेशेंट डिपार्टमेंट के पास ही जाते हो। और ये डिपार्टमेंट फिर आपके ज़रूरत के हिसाब से आपको जो प्रॉब्लम होता है, आपको जो बीमारी होती है, उस हिसाब से आपको बताता है कि आप या तो न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में जाइए या फिर गायनोकोलॉजी डिपार्टमेंट में जाइए या फिर ऑर्थोपेडिक्स डिपार्टमेंट में जाइए, ठीक है। तो वो बोलते हैं ओपीडी, आउट पेशेंट डिपार्टमेंट, ठीक है। तो ये बिहार में ओपन हो गया है, इनाग्रेशन इसका हो गया है, कहाँ पे? दरभंगा में। और ये इतना रिलेवेंट इसलिए है, इतना इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये जो ओपीडी ओपन किया गया है ना, ये आपको मालूम होना चाहिए जो दरभंगा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ एक बहुत एक दरभंगा महाराजा धीराज के नाम से जाना जाते हैं, दरभंगा महाराजा धीराज, ठीक है। और ये जो महाराजा धीराज का नाम है डॉक्टर कामेश्वर सिंह। तो वैसे तो इनका ऑलरेडी ये इनका निधन हो चुका है, तो इन्हीं की एक सौ चौदहवीं one one hundred fourteenth anniversary, birth anniversary मनाई जा रही थी 28 नवंबर को, ठीक है। वन हंड्रेड फोर्टीन्थ एनिवर्सरी अट्ठाईस नवंबर को मनाई गई, जिसके उपलक्ष्य में, क्योंकि इनका संस्था भी चलता है, इनका एक फाउंडेशन भी चलता है डॉक्टर कामेश्वर सिंह सिंह का, तो उस संस्था ने ये चीज़ें करी, ये ज्योतिष चिकित्सा ओपन यहाँ पे करी है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, who has been awarded with Time Magazine India life time achievement award. Time Magazine India life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये हैं DC Singhania. Option C is the correct answer. ये एक एमिनेंट लॉयर हैं, ठीक है, ये एक लॉयर हैं और सिंघानिया, सिंघानिया एंड कंपनी जो है उसके फाउंडर भी हैं। नेक्स्ट है, which financial body has approved 1.5 billion dollar loan to India. कितना? 1.5 billion dollar loan to India for purchasing COVID 19 vaccine. तो किस वित्तीय निकाय ने भारत को कोविड नाइन्टीन टीके खरीदने के लिए 1.5 बिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? 1.5 बिलियन डॉलर को लगभग आप बता सकते हैं भारत के रुपीज़ इंडियन करेंसीज में ग्यारह ग्यारह हज़ार करोड़ के आप लगभग आप बोल सकते हैं, ठीक है, लगभग ग्यारह हज़ार करोड़ ये होगा। तो ये चीज़ें हैं। तो किसने ये अप्रूव कर, करी है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। Option A is the correct answer. और एशियन डेवलपमेंट बैंक आपको हेडक्वार्टर मिलेगा मनीला में। मनीला कहाँ पे है? मनीला है फिलीपींस की राजधानी, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, who has become the first Indian to be awarded the knighthood of Parte Guelfa. Knighthood of Parte Guelfa से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये पहले भारतीय हैं S K Sohan Roy. Option C is the correct answer. S K Sohan Roy Kerala से बिलोंग करते हैं, ठीक है, और ये सीईओ और फाउंडर हैं Aries group, Aries group of companies के। और इनको किस लिए दिया गया? तो इनका जो एफर्ट्स है बिजनेस और मूवीज़ में ह्यूमैनिटेरियन और इन्वायरमेंट के प्रोटेक्शन को लेकर, उसके लिए इन्हें ये knighthood of Parte Guelfa awards दिया गया है। नेक्स्ट है, द ऊर्जा साक्षरता Abhiyan was launched by which state government. ऊर्जा साक्षरता अभियान किस राज्य सरकार द्वारा शुरू करी गई है? तो ये जो ऊर्जा साक्षरता अभियान है ना, इसको शुरू किया है मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने। Option D is the correct answer. Madhya Pradesh की गवर्नमेंट यानी कि शिवराज चौहान, और साथ में हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं आर के सिंह, ठीक है, आर के सिंह जो कि बिहार से बिलोंग करते हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है आरा। और आर के सिंह अभी केंद्र में मंत्री हैं। किस चीज़ के मंत्री हैं? तो ये है power and new power and new and renewable energy के मंत्री हैं आर के सिंह। तो ये इन दोनों ने मिलकर ही मध्य प्रदेश में ऊर्जा साक्षरता अभियान की शुरुआत कर दी है। क्यों? तो इसमें पब्लिक अवेयरनेस बढ़ाने के लिए एनर्जी कंजर्वेशन पे कि हमें ऊर्जा को बचाना चाहिए, ठीक है, तो ये बात याद रखिएगा। और साथ में इन्होंने यहाँ पे इनॉग्रेशन किया है, foundation stone, actually foundation stone रखा है, शिलान्यास किया है 1500 मेगावाट कैप, कैपेसिटी के पावर, सोलर पावर प्रोजेक्ट्स का। कहाँ? तो मध्य प्रदेश के तीन डिस्ट्रिक्ट में, एक अगर, दूसरा शाजापुर में, फिर तीसरा नीमच में।
ठीक है, तो ये तीनों डिस्ट्रिक्ट में ये 1500 मेगावाट सोलर पावर प्रोजेक्ट का यहाँ पे किया गया, जिसका कॉस्ट, कॉस्ट आया करीबन पाँच हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए। तो ये भी याद रखने की बात है। Which state's Kamdhenu Hitkari Manch has been awarded with Gopal Ratna Award? तो किस राज्य का जो कामधेनु हितकारी मंच है उसको गोपाल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किस राज्य का है कामधेनु हितकारी मंच? यह है हिमाचल प्रदेश का। Option A is the correct answer. और ये गोपाल रत्न पुरस्कार जो है ये प्रोवाइड किया किसने है? तो केंद्रीय मंत्री हैं हमारे किस किस चीज़ के, एनिमल एनिमल हस्बेंड्री डेयरिंग, ठीक है, दूध वाला, एंड फिशरीज के जो मंत्री हैं पुरुषोत्तम रूपाला। जी हाँ, पुरुषोत्तम रूपाला हैं इसके मंत्री। ये पुरुषोत्तम रूपाला नहीं, ये गोपाल रत्न अवार्ड प्रोवाइड किया है हिमाचल प्रदेश के कामधेनु हितकारी मंच को। ठीक है, किस लिए? बेस्ट कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए। कोऑपरेटिव सोसाइटी मतलब कुछ आ, कुछ वो दूध वाले का ही, मतलब दूध में वाले लोग सब मिल कर एक सोसाइटी बना दिया, अपना क्रिएट कर दिया, जो घटा बढ़ा पैसा वगैरह जो भी चीज़ें हैं उसमें लगा दिया, ये पूरा रहता है उनके कम्युनिटी में। ठीक है, तो वो बेस्ट मिल्क कोऑपरेटिव सोसाइटी यहाँ पे बनाया गया। तो question number eight, National Constitution Day is observed on which day? तो राष्ट्रीय संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो भारत अपना नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे 26 नवंबर को मनाता है। Option B is the correct answer. तो 26 नवंबर को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 26 नवंबर 1949 को ही हमारा जो संविधान है वो बनकर बिल्कुल रेडी हो गया था, तैयार हो गया था। कितने तारीख को? 26 नवंबर 1949 को 11 मीटिंग हुए थे ये पूरा संविधान बनाने में। ठीक है, और अब आप पूछो कि जब संविधान बन के रेडी हो गया था तो फिर हम रिपब्लिक डे जो मना रहे हैं वो हम छब्बीस जनवरी को क्यों मना रहे हैं? क्योंकि रिपब्लिक तो तभी हम करेंगे क्योंकि जब संविधान किसी देश का अपना हो जाता है तो वो कंट्री बिल्कुल रिपब्लिक हो जाता है, अपने रूल्स रेगुलेशन से चलने लगता है, वो कंट्री रिपब्लिक हो जाता है। तो हम दो महीना लेट करके कर रहे हैं, तो इसका कारण ये है क्योंकि 26 जनवरी को एक सिग्निफिकेंस रखना चाह चाहा गया था उस वक्त, क्योंकि आपको मालूम होनी चाहिए कि नाइनटीन 1929 में ये डिक्लेयर किया था कि 26 जनवरी को हम मनाएंगे अपना रिपब्लिक डे, ठीक है। तो उसी दिन को एक सिग्निफिकेंस रखने के लिए हम ये नाइनटीन छब्बीस जनवरी को ना बल्कि छब्बीस, छब्बीस नवंबर को ना बल्कि 26 जनवरी को रिपब्लिक डे मनाते हैं। लेकिन संविधान दिवस हम 26 नवंबर को ही मनाते हैं, ठीक है। तो छब्बीस, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हो गया। रिपब्लिक डे हम, हमने 26 जनवरी 1950 से मनाना शुरू किया है, ठीक है। बिल्कुल क्लियर हो गए। चलिए अब क्योंकि ये नवंबर का लास्ट video है, जी हाँ, थर्टी, थर्टीएथ नवंबर का ये video है, लास्ट video है, तो मैं नवंबर के जितने भी इम्पोर्टेंट डेज़ हैं मैं वो आपको यहाँ पे एक रिवाइज के तौर पे याद करा देता हूँ। तो देखिए 1 नवंबर को बहुत ही इम्पोर्टेंट मनाया जाता है वर्ल्ड वीगन डे, ठीक है, याद रखिएगा वर्ल्ड वीगन डे मनाया जाता है 1 अक्टूबर को। वही बात करें वेजिटेरियन डे, तो वेजिटेरियन डे 1 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है। और world veg, world vegan, vegan day 1 नवंबर को। फिर नवंबर में 5 नवंबर को काफ़ी इम्पोर्टेंट डे मनाया जाता है, world tsunami, tsunami day awareness day, जो कि एक डेंजरस हैजार्ड से अवेयर कराता है। फिर 7 नवंबर को हम मनाते हैं नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे, ये भी याद रखिएगा। फिर 11 नवंबर को काफ़ी इम्पोर्टेंट हम मनाते हैं नेशनल एजुकेशन डे। क्या मनाते हैं हम 11 नवंबर को? नेशनल एजुकेशन डे मनाते हैं हम, क्योंकि 11 नवंबर को है बर्थ एनिवर्सरी होता है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का। अब्दुल कलाम की हम बात नहीं कर रहे हैं, मिसाइल मैन अब्दुल कलाम की बात हम नहीं कर रहे हैं, यहाँ मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की हम बात कर रहे हैं, जो कि हमारे सबसे पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे, ठीक है। जो भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे वो थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तो इन्हीं के बर्थ एनिवर्सरी पे 11 नवंबर को हम मनाते हैं एजुकेशन डे। लेकिन यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा, हम एक स्टूडेंट डे भी मनाते हैं। तो वर्ल्ड स्टूडेंट डे हम मनाते हैं 15 अक्टूबर को। क्यों? तो 15 अक्टूबर को जन्मदिन है किनका? एपीजे अब्दुल कलाम का। जी हाँ, missile man of India APJ Abdul Kalam का जन्मदिन है 15 अक्टूबर का, और इस दिन हम स्टूडेंट डे मनाते हैं और 11 नवंबर को हम एजुकेशन डे मनाते हैं। तो मिलता जुलता चीज़ें हैं, कंफ्यूज होने की चांसेस हैं, तो याद रखिएगा।
और तेरह नवंबर को हम मनाते हैं वर्ल्ड काइंडनेस डे, तो लोगों के प्रति बिल्कुल काइंड रहा कीजिए। फोर्टीन्थ नवंबर को हम वर्ल्ड, वर्ल्ड डायबिटीज़ डे भी मनाते हैं और फोर्टीन नवंबर को आपको पता होगा नेशनल चिल्ड्रंस डे भी मनाते हैं। चिल्ड्रंस डे मनाते हैं जवाहरलाल नेहरू के बर्थ एनिवर्सरी पे। फिर नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को हम मनाते हैं इंटरनेशनल मेंस डे, ये भी याद रखिएगा। इक्कीस नवंबर को हम मनाते हैं वर्ल्ड टेलीविज़न डे, समझ गए। और फिर एक इंपॉर्टेंट डेट है पच्चीस नवंबर, लास्ट, अ, इंपॉर्टेंट डेट। और एक, अ, एक छब्बीस, अ, नवंबर को तो हमने आपको बता ही दिया नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे। और एक पच्चीस नवंबर को है international day for elimination of violence against women, ठीक है, international day for elimination of violence against women. तो ये सारे नवंबर महीने के इम्पॉर्टेंट दिवस थे। आने वाला जो, उम, महीना होगा जिसमें हम, अ, एक नए फ्रेश तरीके से शुरुआत करेंगे दिसंबर में, उसमें बहुत कुछ काफ़ी मैं इस रेगुलर video में ऐड करूंगा, जिससे आपका जो है वैल्यू एडिशन, आपका, आपके नॉलेज में बहुत बूस्टअप मिलेगा। नेक्स्ट है Indian air force has received two Mirage two thousand fighter aircraft from which country. तो मिराज टू थाउजेंड फाइटर एयरक्राफ्ट ये नाम है, ठीक है, मिराज टू थाउजेंड फाइटर ये नाम है, यानी कि दो हज़ार एयरक्राफ्ट नहीं मिला, बस दो ही एयरक्राफ्ट यहाँ पे लिए हैं, ठीक है। तो किस कंट्री से ये रिसीव हुआ है? एंड ऑब्वियसली फ्रांस से। Option A is the correct answer. और ये भारत के ग्वालियर एयरबेस पे लाया गया है ये मिराज टू थाउजेंड फाइटर। नेक्स्ट है who has won the national blind cricket tournament. तो नेशनल ब्लाइंड क्रिकेट टूर्नामेंट को किसने जीता? आंध्र प्रदेश ने। Option B is the correct answer. और इसने सत्ताईस रन से हरा दिया कर्नाटक को, ठीक है। अच्छा, ये जो, अ, ब्लाइंड यानी कि अंधे लोगों के लिए ये, अ, क्रिकेट टूर्नामेंट कराया गया था, तो ये जो नेशनल ब्लाइंड क्रिकेट टूर्नामेंट है इसको ऑर्गेनाइज कराया किसने? तो इसमें दो, अ, चीज़ें शामिल थी। एक तो था cricket association for blind in India, cricket, uh, sorry हाँ, cricket association for blind in India, ये एक संस्था थी जो कि, अ, ब्लाइंड क्रिकेट को ऑर्गेनाइज कराती है। और उसके साथ साथ इसमें एसोसिएशन था समर्थन, समर्थनम, जी हाँ, समर्थनम ट्रस्ट फॉर डिसेबल के लिए जो था, ये दोनों मिलकर इस नेशनल ब्लाइंड क्रिकेट टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज कराई थी। नेक्स्ट है, at what age the world's oldest women Francisco Susano passed away recently. तो हाल ही में दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला फ्रांसिस्को सुसानो का किस उम्र में निधन हो गया? तो 124 साल में। जी हाँ, 124 साल तक ये जीवित थी और हाल ही में इनका निधन हुआ है। Option D is the correct answer. और इनका जन्म हुआ था 1897 में। सोचिए, 19वीं शताब्दी की एकमात्र पर्सन, एकमात्र इंसान बची हुई थी 19वीं शताब्दी की। अभी कौन सा शताब्दी चल रहा है? 21वीं चल रहा है ना, और ये 19वीं शताब्दी की एकमात्र महिला थी, तो समझिए। और ये कहाँ की हैं? फ्रांसिस्को सुसानो कहाँ की थी? फिलीपींस। नेक्स्ट और आज का लास्ट सवाल, which bank has signed an memorandum of understanding with Pondicherry cooperative milk producers union limited Ponlait for helping dairy farmers. तो डेयरी किसानों की मदद के लिए किस बैंक ने Pondicherry cooperative milk product producers union limited के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये बैंक कौन सा है? ये बैंक है State Bank of India, S B I. Option A is the correct answer. और ये यहाँ पे जो इंडिविजुअल डेयरी फार्मर्स है उनको 3 लाख तक रुपए का लोन प्रोवाइड करेगी, up to 3 lakh rupees. ठीक है, याद रखिए, क्योंकि और एस बी आई का एक काफ़ी इम्पोर्टेंट टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट है इसका, जिसका जिसको कहते हैं सफल। बेसिकली ये किसानों की मदद के लिए ही एस बी आई ने ये सफल यूज़ लॉन्च किया है, जिसका फुल फॉर्म हो जाता है सिंपल एंड फास्ट एग्रीकल्चर। ठीक है, क्या है? Simple and fast agriculture Safal. इस, इसके थ्रू, क्योंकि एस बी आई का एक ऐप है योनो ऐप, इस योनो ऐप के थ्रू ही वो किसान जो भी लोन वगैरह है वो यहाँ पे ले पाएंगे। और PDF डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज़रूर डाउनलोड कीजिए कीजिएगा। मानिए, मान के रखिए कि वो PDF आपके लिए ही लाया जाता है, आपके लिए ही वहाँ दिया जाता है, तो डाउनलोड ज़रूर कीजिए। वीडियो देखिए, क्योंकि वीडियो में मैं बहुत कुछ चीज़ें बताता हूँ, वो तो देखना आपको बहुत ज़रूरी है, तो वो देखिए और फिर अपने रिवाइज़ के लिए PDF रखिए।
That's it. So thank you for watching Bihar civils. तो मिलते हैं हम कल एक फ्रेश video में, जिसमें एक दिसंबर से शुरुआत होगा बिहार करंट, साथ में नेशनल और इंटरनेशनल। सो video को लाइक कीजिए। जय हिंद।